हेलो परिंदो, कैसे हैं आप? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी। आज मैं आपको class 10th की पोइट्री का फर्स्ट चैप्टर पढ़ाने जा रही हूँ। उसमें से क्या पढ़ाऊँगी? central idea. ठीक है, तो फर्स्ट चैप्टर क्या है? Dust of snow. क्या है? Dust of snow. इसके जो पोएट हैं कौन है? रॉबर्ट फ्रॉस्ट। कौन है? Robert Frost. अब आप dust of snow का मतलब जान लें। Dust of snow का मतलब क्या होता है? डस्ट मीन्स क्या होती है? धूल। क्या होती है? धूल होती है। तो धूल क्या होती है? छोटे छोटे कणों से ही मिलकर बनी होती है। ठीक, तो यहाँ पर कण किसका माना गया है? कण, कण को माना गया है। स्नो मीन्स क्या होती है? बर्फ, बर्फ। स्नो मीन्स बर्फ, यानी बर्फ के कण, बर्फ के। रॉबर्ट फ्रॉस्ट जो बता रहे हैं इस चैप्टर में किसके बारे में बता रहे हैं? बर्फ के कण के बारे में बता रहे हैं। ठीक है, तो अब ये जो है हम central idea जानने से पहले थोड़ा सा समरी जान लेंगे। कभी तो समरी का नाम सुना होगा, अगर नहीं सुना है तो आज आप लोग सुन लो। ठीक है, तो समरी में होता है सारांश, हिंदी में क्या बोलते हैं? सारांश। तो सारांश ये होता है कि चैप्टर में जो है उसके बारे में कुछ थोड़ा बहुत जानना। ठीक है, तो इस चैप्टर में ये बताया गया है कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट दुखी हैं। कैसे दुखी हैं वो यहाँ से पता चलता है कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट क्यों दुखी हैं और किस लिए दुखी हैं। तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट इसलिए दुखी हैं क्योंकि उनको ये समझ में नहीं आ रहा है कि हैप्पीनेस और उनका जो सैडनेस मूड है वो कैसे क्या चेंज हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ से पता चलता है क्योंकि यहाँ पर किसको सिंबलाइज किया गया है? कौवा को और धतूरे के पेड़ को। और रॉबर्ट फ्रॉस्ट बैठे कहाँ हैं? धतूरे के पेड़ के नीचे। तो यहाँ से पता चलता है कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट हमारे दुखी हैं, क्योंकि इसलिए कौवा को भी अपशगुन माना जाता है और धतूरे का पेड़ यानी कि धतूरे का फल, दोनों में क्या होता है? विष होता है। तो यहाँ से पता चलता है कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट हमारे क्या हैं? दुखी हैं, बहुत ज़्यादा दुखी हैं। ठीक है, तो अब हम central idea के बारे में जानेंगे। समरी तो पता चल गई हमें, अब हम central idea जानेंगे। तो central idea आप लोगों के दिमाग में थोड़ा कुछ आ रहा है, कुछ भी दिमाग में कि central idea का मतलब क्या होता है। आपके पेपर में central idea 4 मार्क्स की आती है। कितने मार्क्स की आती है? 4 नंबर की आती है जो है। तो इसको आप पढ़ लेंगे तो आपको 4 मार्क्स पूरा मिल जाएगा। मैं लिखने की टिप्स बताऊंगी आपको, वीडियो आपको लास्ट तक ज़रूर देखना है। लास्ट में ही बताऊंगी कि कैसे लिखा जाता है। अगर आपको याद नहीं आ रही है central idea तो उसको कैसे लिखा जाता है। ठीक है, तो जान लो central idea का मतलब मेन थीम, यानी हमारे मुख्य विचार। central idea का मतलब क्या होता है? मुख्य विचार।
क्या होती है? मुख्य विचार। अब हम पढ़ेंगे। The poem Dust of Snow has been composed by Robert Frost. The poem Kavita dust of snow, dust of snow composed लिखने वाले क्या हैं, किसके द्वारा लिखी गई है? रॉबर्ट फ्रॉस्ट के द्वारा। यह कविता हमारी किसके द्वारा लिखी गई है? रॉबर्ट फ्रॉस्ट के द्वारा। ठीक है, और इसका चैप्टर कौन सा है हमारा? Dust of snow. ठीक, the poem expresses the importance of small things. ये कविता एक्सप्रेसेस मतलब क्या होता है? व्यक्त करती है। इम्पोर्टेंस मीन्स महत्व, ऑफ स्मॉल थिंग्स का मतलब छोटी छोटी चीज़ों या छोटी छोटी वस्तुओं को। तो यह कविता या पोयम हमें व्यक्त करती है छोटी छोटी चीज़ों को महत्वपूर्ण। ठीक है, it can change one's attitude, मतलब उनका जो दृष्टिकोण, एटीट्यूड मतलब क्या होता है? देखने का नज़रिया, यानी हमारा मूड कैसे चेंज होता है, क्योंकि वो दुखी बैठे थे, दुखी से हैप्पीनेस में यानी सैडनेस से हैप्पीनेस में कैसे चेंज होता है, ये हमारे पोयम में बताया गया है। ठीक है, तो the poem admires the beauty of snow. Poet यानी हमारे कवि, एडमायर्स मीन्स प्रशंसा करना, ब्यूटी मीन्स सुंदरता, ऑफ स्नो, स्नो मीन्स बर्फ। पोएट कवि प्रशंसा कर रहे हैं बर्फ की सुंदरता को। पोएट हमारे किसकी सुंदरता की प्रशंसा कर रहे हैं? बर्फ की सुंदरता की प्रशंसा कर रहे हैं। According to the poet, when the crow shook the hemlock tree and dust of snow particles fell on the poet, then his sadness mood change into happiness. According to the poet, poet के अनुसार, अकॉर्डिंग मतलब क्या होता है? अनुसार, पोएट यानी कवि के अनुसार, व्हेन जब, क्रो मीन्स कौवा, शूक मीन्स हिलाया, क्योंकि वो हेमलॉक ट्री के नीचे बैठे थे, धतूरे के पौधे के नीचे बैठे थे, तो जब कौवा हिलाया किसको? हेमलॉक के ट्री को, धतूरे के पौधे को, एंड मतलब और, डस्ट ऑफ स्नो, तब पार्टिकल्स फेल, तब क्या हुआ? जो बर्फ के कण थे वो क्या हुए? गिरे। किसके ऊपर कोई गिरे? पोएट देन हिज सैडनेस, यानी पोएट के ऊपर गिरे, तो तब पोएट क्या हुए? सैडनेस थे, तो उनका मूड किस में चेंज हो गया? हैप्पीनेस में। किस में चेंज हो गया? हैप्पीनेस में। ठीक है, तो बस इतनी सी ही हमारी central idea है। एक बार फिर से मैं पढ़ती हूँ, मेरे साथ सब लोग आप लोग बोलना, ठीक है, बोलोगे जल्दी याद हो जाएगी, है ना।
तो एक बार बोलना, फिर से पढ़ती हूँ मैं, आप लोग भी मेरे साथ साथ ज़रूर बोलना, ठीक है। तो देखिए, the poem Dust of Snow has been composed by Robert Frost. The poem expresses the importance of small things. It can change one's attitude. The poet admires the beauty of snow. According to the poet, when the crow shook the hemlock tree and dust of snow particles fell on the poet, then his sadness mood change into happiness. Okay, तो अब आपको मैं टिप्स दूंगी। क्या दूंगी? टिप्स। जो स्टार्टिंग में बताया था कि आपको रामबाण दूंगी, टिप्स दूंगी, तो आप लोग वेट कर रहे हो, बिल्कुल है ना, तो वेट करना भी चाहिए। तो टिप्स ये है कि आप जो है क्या करेंगे, पहले क्या देखेंगे, पहले पोयम, पोयम का चैप्टर का नाम, पोयम हमारी कौन सी है, चैप्टर का नाम, चैप्टर का नाम क्या है, Dust of snow. तो यहाँ पर क्या लिखा गया है, Dust of snow, ठीक है। हैज़ बीन कंपोज्ड बाय, ये लाइन बस याद रखना आप। फिर इसके बाद जो हमारे लिखने वाले हैं कौन है, रॉबर्ट फ्रॉस्ट। कौन है, रॉबर्ट फ्रॉस्ट। अब यहाँ पर हमें थोड़ा सा भी चीज़ें पता है पोयम के बारे में, चैप्टर के बारे में, तो हम बना के लिख देंगे। बना के कैसे लिखेंगे ये भी मैं आपको बताने वाली हूँ। जो आपको पोयम दी रही होगी, ये जो दिया होगा कि हाँ इस पोयम की सेंट्रल Dust of snow की central idea लिखना है, तो आपको समरी इसलिए बताया गया है, इसीलिए समरी बताया गया है, तो आप उसके अकॉर्डिंग लिख देंगे, ठीक है। यही है हमारी टिप्स। आपको वीडियो अच्छी लगी I hope, और आप वीडियो क्या करना, लाइक करना, कमेंट करना, शेयर भी करना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, ठीक है। Thanks for watching, best of luck.